हेलो गाइस, आज हम बात करेंगे इम्पोर्टेंट टर्म्स ऑफ बायोलॉजी के पार्ट थर्ड की। ठीक है, इसमें वापस हम टेन वर्ड्स लेंगे। फर्स्ट है हमारा diffusion. Diffusion random movement of molecule, ion और gases from a region of higher concentration to lower concentration. ये होता है डिफ्यूज़न की डेफिनेशन। मतलब कि हायर कंसंट्रेशन से लोअर कंसंट्रेशन की तरफ जो भी मॉलिक्यूल और गैसेस जाती है ना, रैंडम मूवमेंट होता है ना, वो उसे कहलाता वो कहलाता है डिफ्यूज़न। तो आप मुझे कमेंट करके बताइए फादर ऑफ डिफ्यूज़न कौन है? फादर ऑफ डिफ्यूज़न है गैब्रियल। ठीक है, आपको लास्ट में सबके एक साथ में टाइप करने हैं, ठीक है, कमेंट में। ओके, सेकंड है हमारा dermatology, study of skin. Skin के बारे में जो भी हम पढ़ते हैं वो डर्मेटोलॉजी के अंदर आता है। चलिए, फादर ऑफ डर्मेटोलॉजी कौन है? Ferdinand. Okay, Ferdinand. Okay, third है हमारा dendrochronology. Dendrochronology counting and analysing annual growth rings of trees to know its age. Tree की जो भी एज हम फाइंड करते हैं ना, वो डेंड्रोक्रोनोलॉजी के अंदर आता है। ठीक है, जैसे डेटिंग, जैसे डेटिंग करते हैं ना किसी सॉइल की, उसी प्रकार रिंग्स की डेटिंग होती है ट्रीज़ के अंदर। ठीक है, कि उसके ऊपर कितनी रिंग्स है उस हिसाब से पता लगाया जाता है कि उसकी एज कितनी है। ठीक है, अगला हमारा थर्ड देखते हैं, चलो फोर्थ देखते हैं। फोर्थ है हमारा ecology, study of inter relationship between livings and their environment. Environment और लिविंग बींग्स के बीच में जो भी रिलेशनशिप है ना, वो इकोलॉजी के अंदर पढ़ते हैं। ओके, अब मैंने थर्ड का बताया नहीं था। थर्ड का फादर ऑफ डेंड्रोक्रोनोलॉजी कौन है? डगलस। ओके, अब फोर्थ का बताइए फादर ऑफ इकोलॉजी कौन है? फादर ऑफ इकोलॉजी है अलेक्जेंडर वॉन हम्बोल्ट। ओके, अगला है हमारा fifth, evolution. Evolution study of origin of life. Life की ओरिजिन कहाँ से हुआ उसके बारे में जो भी हम स्टडी करते हैं ना, वो इवोल्यूशन में आता है। Variation and formation of new species, कैसे न्यू स्पीसीज का फॉर्मेशन हुआ वो सब। अब बताइए मुझे फादर ऑफ इवोल्यूशन कौन है? फादर ऑफ इवोल्यूशन है चार्ल्स डार्विन। ओके, अगला हमारा सिक्स्थ है embryology, study of fertilization of egg, formation of zygote and development of embryo. ये सब हम किसके अंदर स्टडी करते हैं? ये एम्ब्रियोलॉजी के अंदर करते हैं। इस टर्म के अंदर ये आता है सब। अब बताइए मुझे कमेंट करके फादर ऑफ एम्ब्रियोलॉजी कौन है? फादर ऑफ एम्ब्रियोलॉजी है Carl Ernst von Baer. Okay, अगला हमारा सेवन्थ देखते हैं, सेवन्थ है हमारा eugenics, study of factors connected with the improvement of human. Okay, अब मुझे कमेंट करके बताइए यूजेनिक्स के फादर कौन है। फादर ऑफ यूजेनिक्स है फ्रांसिस गैल्टन। ओके, अगला नेक्स्ट है हमारा एट्थ यूथेनिक्स। यूथेनिक्स में क्या है? Study of environmental condition that contribute to the improvement of human beings. Okay, अब इसके फादर ऑफ यूथेनिक्स कौन है? फादर ऑफ यूथेनिक्स भी फ्रांसिस गैल्टन है। और नाइन्थ है हमारा यूफेनिक्स। यूफेनिक्स का जल्दी से कमेंट करके बताइए। The improvement of phenotypic defect due to genetical abnormality by altering the environment, ये यूफेनिक्स की डेफिनेशन है। अगला लास्ट एंड फाइनल है हमारा टेंथ एथनोलॉजी। एथनोलॉजी है study of science dealing with different races of human. मतलब साइंस के बारे में जो भी हम पढ़ते हैं ना, किसके बारे में? डिफरेंट रेसेस, स्पीसीज, मतलब डिफरेंट रेसेस मतलब हो गया स्पीसीज, अलग अलग टाइप की species, kind of species, okay, उन सब के बारे में किसके अंदर पढ़ते हैं? एथनोलॉजी के अंदर। और फादर ऑफ एथनोलॉजी कौन है? फ्रांस बोएस। ओके, ये हमारे आज के टेन वर्ड्स हो गए। अगर आपको अच्छा लगा हो तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you so much.